Hi everyone, this is Qamar Usman from Factual Perspective और आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है US presidential elections के जो विनर हैं Joe Biden. अभी जैसा आप सारे जानते हैं कि अभी रिसेंटली ही इलेक्शंस हुए हैं और जिसमें जो दो टॉप कंटेस्टेंट थे, एक Donald Trump थे, दूसरा Joe Biden थे। उनमें से Joe Biden अभी विनर करार पाए हैं। तो इस वीडियो का जो मेन टॉपिक है वो स्पेसिफिकली वो possible reasons हैं जिनकी वजह से Joe Biden ने trump को शिकस्त दे दी। तो आइए देखते हैं कि वो कौन से possible reasons हैं। देखिए, जो पहला factor जिसने Donald Trump की शिकस्त में एक बहुत अहम किरदार अदा किया वो Donald Trump की अपनी ये गलती है और वो COVID 19 को जिस बुरे तरीके से उन्होंने मिस हैंडल किया है, जितना उसे डाउन प्ले किया, ये एक बहुत बड़ी रीज़न है। अगर आप थोड़ा सा भी कोरोना वायरस के केसेस को फॉलो कर रहे हैं वर्ल्ड वाइड या स्पेशली अमेरिका में, तो आपको बहुत अच्छे से इल्म होगा कि कभी ये उसे फ्लू कहते रहे, कभी चाइनीज़ वायरस कहते रहे और मतलब उसको हमेशा डाउन प्ले किया उन्होंने। हालांकि ख़ुद भी वो एक दफ़ा COVID 19 का शिकार हुए हैं, लेकिन उसमें भी उन्होंने उसको कोई उसकी संजीदा जो है उसको संजीदा नहीं लिया और लोग उनके इर्द गिर्द मरते रहे। मतलब ये अगर आप इवन के डेथ टोल देख लें COVID 19 का, तो I think दो लाख तीस हज़ार से ज़ायद लोग जो हैं अमरीकी शहरी, वो अपनी जान से जो है वो हाथ धो बैठे हैं। और वो जो Donald Trump का रवैया वो आपके सामने, मतलब वो दे मतलब उसने सिर्फ एक जोक के तौर पे इसे लिया। आप इससे अंदाज़ा करें कि लोग मर रहे थे, वायरस जो है वो मुसलसल फैलता चला जा रहा था। अमेरिका अभी भी उन ममालिक में है जहाँ सबसे ज़्यादा कोरोना के मरीज़ हैं। तो ये वायरस वहाँ फैलता रहा फैलता रहा, लेकिन जो संजीदगी का आलम था trump का और trump इंतज़ामिया का, वो ये था कि trump जो है वो अमूमन गोल्फ़ खेलने चले जाते होते थे, वो गोल्फिंग करते हुए नज़र आ रहे हैं, डाउन प्ले करते फिर रहे हैं, मतलब he is totally chill cool, उनके नज़दीक ये वायरस कोई नहीं है। वो मतलब टोटली उन्होंने इस तरीके से इसे बिहेव किया कि ये जो वायरस है ये नॉन एग्जिस्टेंस है। इवन के जो आपके trump थे उनको मास्क पहनाना जो है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया, उन्होंने बहुत ही एंड में आके मास्क पहनना जो है वो शुरू किया था। जबकि इसके मुकाबले में अगर आप Joe Biden को देखें तो Joe Biden ने ना सिर्फ इसको मतलब प्ले किया, मतलब इस चीज़ का वजूद माना, इस हवाले से उन्होंने लोगों को भी एडवाइस की है, और इवन के Joe Biden जो है उन्होंने पूरा एक डिटेल्ड प्लान दिया है कि वो इस जब वो इलेक्ट हो गए, मतलब जब वो इलेक्ट नहीं हुए थे उससे पहले भी उन्होंने एक पूरा प्लान दिया था कि वो किस तरीके से इसे डील करेंगे। एक बड़ा वो एलेबोरेट किस्म का प्लान है कि वो इस pandemic को, इस बीमारी से वो किस तरीके से डील करेंगे। अब एक तरफ जो Donald Trump थे वो आपको गोल्फ खेलते हुए डाउन प्ले करते हुए नज़र आते, जबकि दूसरी तरफ जब अमेरिका में एक लाख अमवात हो गई तो Joe Biden जो है उन्होंने फिर अपना एक वीडियो मैसेजेस वीडियो मैसेज जारी किया जिसमें उन्होंने हमदर्दी का इजहार किया लोगों से कि वो लोगों के साथ हैं और उनके नुकसान पे उनके साथ है। ऐसी जो सिंपथी है वो Donald Trump की तरफ से न देखने में आई। मिस हैंडल तो उन्होंने किया ही किया, लेकिन किसी भी किस्म की जो सिंपथी है, जो लोग अपनी जान से चले गए, जो फौत हो गए इस बीमारी में, वो सिंपथी भी आपको कहीं नज़र नहीं आती। तो ये जो मिस हैंडलिंग है और इसको जिस तरीके से Joe Biden ने अपने हक़ में यूज़ किया, ये एक बहुत बड़ी रीज़न है उनके प्रेसिडेंट इलेक्ट होने की।
देखिए, जो दूसरा फैक्टर है जिसने एक बहुत अहम किरदार अदा किया है trump की शिकस्त में और जो biden की फ़तह में, वो है empathy, lack of empathy by Donald Trump. मतलब Donald Trump जो वो किसी भी किस्म की हमदर्दी नहीं दिखा सके, चाहे वो COVID 19 का मामला हो या जॉर्ज फ्लाइड के हवाले से जो प्रोटेस्ट शुरू हुए थे कुछ अर्सा पहले, जब एक स्याह अमरीकी अमरीकी पुलिस के हाथों मारा गया तो उसको ले के अमेरिका में एहतजाज शुरू हुए, ब्लैक लाइव्स मैटर वाला वो सारा सिलसिला जो चलता रहा, उसको लेकर जो Donald Trump थे उनका ये कहना था कि जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं ये बेसिकली लूटर्स हैं, और उन्होंने ये कहा कि when the looting starts then the shooting starts, इस तरह की उन्होंने एक स्टेटमेंट दी और उन्होंने मतलब अपने फेडरल एजेंट्स जो हैं वो तक डिप्लॉय किए वहाँ पे और उसे ब्रूटली क्रश करने की कोशिश की कि एक अवामी मूवमेंट थी उसको। लेकिन उसके मुकाबले में जो जो biden थे उनका रवैया जो है वो रिलेटिवली बेहतर था, बल्कि आप यूँ कहें कि टोटली ऑपोजिट था। वो जॉर्ज फ्लाइड की तरफ गए, उनके जो रिश्तेदार थे, उनके घर वाले थे, उनसे उन्होंने इजहार हमदर्दी किया और उन्होंने कहा कि हाँ जी बिल्कुल ऐसा ही है, रेसिज्म का ये मसला है, सिस्टमेटिक रेसिज्म इशू है। तो उन्होंने लोगों के पल्स को जानते हुए और जो वहाँ पे अवामी सेंटिमेंट था उसको सही तरीके से उन्होंने प्ले आउट किया। तो ये जो जॉर्ज फ्लाइड हो गया या आपके पास COVID 19 के हवाले से जितना भी ये जो सारा सिनेरियो चलता रहा, जिस तरीके से Donald Trump ने इन दोनों मामलात को प्ले किया, इससे ये बात वाज़ेह हो जाती है कि trump में जो एम्पथी है वो बहुत, उसकी बहुत ज़्यादा लैकिंग थी, बहुत ज़्यादा कमी थी। उस कमी को Joe Biden ने ना सिर्फ पूरा किया बल्कि उसे अपने हक़ में इस्तेमाल करते हुए इलेक्शन जो है वो उन्होंने पूरे का पूरा इलेक्शन ही वो जीत लिया। जो तीसरा फैक्टर जिसने बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा किया Joe Biden की फ़तह में, वो था कि लोग जो है वो Joe Biden के साथ रिलेट कर सकते थे। वो किस तरीके से, क्योंकि इमोशनली बहुत टफ ज़िंदगी गुजारी है Joe Biden ने। उन्नीस सौ बहत्तर में उनकी बीवी और बेटी जो है वो एक कार एक्सीडेंट में फ़ौत हो गई। उसके अलावा 2015 में उनका एक बेटा था, वो कैंसर का मरीज़ था, वो उस हवाले से फ़ौत हो गया। तो जो इमोशनल ट्रॉमा जिससे Joe Biden ख़ुद गुज़रे हैं उससे लोग रिलेट कर सकते थे। वो किस तरीके से रिलेट कर सकते थे कि जिस तरीके से भी pandemic चल रहा है और जितना ज़्यादा वहाँ नुकसान हो गया, तो जिन लोगों के जिन लोगों ने अपने प्यारे खोए थे इस बीमारी में COVID 19 की वजह से, वो आ, मतलब अपना नुकसान और Joe Biden के नुकसान के साथ दोनों एक दूसरे को रिलेट कर सकते थे। उन्हें पता था कि यार जिस तरीके से हम अभी इस दुख से गुज़र रहे हैं, इसी तरह ये बंदा भी उससे गुज़रा। तो ये जो एक पीपल रिलेशन था, फिर जो मतलब ये पहले पॉइंट का ही कर लें कि एक्सटेंशन है, फिर जो आगे उसको हैंडल करने के लिए इन्होंने अपना एक प्लान दिया और फिर शायद लोग इससे इतना ज़्यादा रिलेट ना कर पाते, लेकिन जो Donald Trump ने जो इसको जोक बनाया, इस मामले को मजाक समझा है, उसको लेके जो अवामी कर लें कि जो जज्बात थे वो बहुत ज़्यादा Donald Trump के अगेंस्ट और Joe Biden के जो है वो हक़ में आ गए। सो तो लोग जो हैं वो एक ना इमोशनली अपने आप को trump की बजाय Joe Biden के साथ ज़्यादा कनेक्ट फील कर रहे थे और उन्हें पता था कि अगर ये शख्स इतने ज़्यादा सदमात सह कि दोबारा मतलब मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आ सकता है, दोबारा खड़ा हो सकता है। तो इसी तरह जो हशर अभी अमेरिका का trump ने किया है, अमेरिका को जिस हद तक बिगाड़ के रख दिया इंटरनली, उसके हल के लिए भी Joe Biden ही एक ज़्यादा बेहतर इंतखाब रहेगा। नेक्स्ट फैक्टर जिसने Joe Biden की कामयाबी में एक बहुत ही अहम किरदार अदा किया, वो इनका जो एक बड़ी ही Sophisticated किस्म की ऑनलाइन डिबेट थी। अब इसका ही ना फ़ायदा ये हुआ कि एक तो Joe Biden जो है उनकी एज काफ़ी ज़्यादा है, वो भी अमेरिका के सबसे ज़्यादा जो बूढ़े प्रेसिडेंट हैं वो इलेक्ट हुए हैं जिनकी सबसे ज़्यादा एज है। तो इसका फ़ायदा उन्हें ऑनलाइन campaign का ये हो कि एक तो उन्हें पूरे मुल्क के जो है अपनी कंपेनिंग के लिए दौरे नहीं करने पड़े, दूसरा फिर जो COVID 19 के हवाले से उनका स्टांस था और ये जो सोशल डिस्टेंसिंग वाला सारा चक्कर था, इसको भी बहुत ज़्यादा तकवीत पहुँची। और फिर इन्होंने इसके अलावा इन्होंने फिर जिस तरीके से campaign अपनी चलाई है, इससे अंदाज़ा लगाएं कि जो इनके डिजिटल ऑर्गेनाइजर्स ऑर्गेनाइज़र उनकी campaign को चलाने वाले, उन्होंने दो लाख से ज़ायद वॉलंटियर्स जो हैं वो इकट्ठे किए, जिन्होंने इनकी campaign के इनके ऑडियो मैसेजेस, इनकी वीडियोस वगैरह और जो भी कर लें कि कंपेनिंग मटेरियल था उसको एक बहुत ही Sophisticated तरीके से और बहुत ही बेहतरीन तरीके से उन्होंने पब्लिक तक पहुंचाया। मतलब इसके मुकाबले में जो trump हैं उन्होंने जो है ऑन the ground rallies करनी जो है वो ज़्यादा मुनासिब समझी, गो कि biden ने भी की है लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं। इनका जो मेन फोकस था वो ऑनलाइन campaign पे था और ऑनलाइन मतलब Facebook पे ग्रुप्स बना दिए इन्होंने, Twitter पे, आपके Instagram पे, मतलब जितना सोशल मीडिया है उस पे इन्होंने अपनी स्पेस को ना सिर्फ ऑक्यूपाई किया बल्कि उसको एक्सटेंड किया और एक नहायत ही Sophisticated अंदाज में इन्होंने अपनी जो campaign है उसको आगे रन किया, बहुत ही बेहतरीन अंदाज में से रन किया। बाज़ एक्सपर्ट्स के मुताबिक ये शायद अमेरिका की सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव और सबसे बड़ी ऑनलाइन campaign थी जो कि इन लोगों ने चलाई है, Joe Biden ने। तो ये जो एक इंतहाई, और फिर इसका फ़ायदा ये हुआ जो ऑनलाइन campaign थी उसमें ये था कि आ, इन्होंने trump की तरह इनसे ज़्यादा गलतियाँ नहीं हुई। जो मैसेजेस है, लेट से अगर कोई वीडियो बनानी भी है तो आप वो वीडियो अच्छे से रिकॉर्ड करवा सकते हैं, आप अपना जो पैगाम है वो ज़्यादा कंसर्टेड अंदाज़ में, उसमें गलतियाँ कम थी, ज़्यादा अच्छे और इफ़ेक्टिव अंदाज़ में चीज़ें जो हैं वो मुझे, क्योंकि लाइव अगर आप करते हैं तो लाइव आपसे गलतियाँ करने में जो है वो मतलब गलतियाँ आपसे हो जाती हैं, लेकिन अगर आप रिकॉर्ड करते हैं तो आप क्या करते हैं कि आप अपनी जो शख्सियत के, अपनी campaign के जो पॉजिटिव पॉइंट्स हैं उनको सामने रखते हैं और उसी यही इन्हीं उसूलों का जो है वो इस्तेमाल इन्होंने भी किया Joe Biden और इसकी टीम ने कि अपना पैगाम जो है, अपनी जो वीडियोस थी, एड्स थे, मैं व्हाट्सएवर जो भी था उसको नहायत ही अच्छे तरीके से और जो उसके पॉजिटिव एस्पेक्ट्स थे, शाइनिंग एस्पेक्ट्स थे, उनको बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने पब्लिक के सामने रखा। तो ये जो ऑनलाइन campaign इन्होंने चलाई है वो एक कर लें कि बहुत बड़ा फैक्टर है Joe Biden की मौजूदा जीत का। अब हम बात करते हैं उन miscellaneous factors की जिन्होंने Joe Biden की फ़तह में एक अहम किरदार अदा किया। उसमें अगर आप campaign को ही देखें, campaign के नारों को, तो trump का था कि मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, जबकि Joe Biden ने जब अपनी campaign शुरू की तो उन्होंने एक वीडियो लॉन्च की जिसका नाम था a battle for the soul of nation. तो यही जो a battle for the soul of nation है, यही इनका इंतखाबी नारा भी बन गया। और इसका मकसद ये था कि जितना नुकसान Donald Trump ने पिछले चार सालों में अमेरिका को इंटरनली पहुंचाया, स्पेशली इंटरनली पहुंचाया, जो एक्सटर्नली मुल्क से बाहर पहुंचाया वो तो अलग है, खुसूसन जो इंटरनली नुकसान पहुंचाया है उसको हील किया जाए, उस नुकसान को कम किया जाए या अगर हो सके तो उस नुकसान को ख़त्म कर दिया जाए। तो बेसिकली और इसी से मिलता जुलता जो है वो नेक्स्ट पॉइंट है जो मैं वो ये है कि जो Joe Biden है इन्होंने बड़ी ही सेंट्रिस्ट अप्रोच अपनाई। इन्होंने कोई रेडिकल मतलब ना ही एक्सट्रीम राइट की तरफ गए हैं ना ही एक्सट्रीम लेफ़्ट की तरफ गए हैं। इनकी बड़ी ही सेंट्रिस्ट अप्रोच रही है मामलात को लेके, जिसमें पहली एग्जांपल आपके पास है क्लाइमेट चेंज को लेके। अब Donald Trump क्लाइमेट चेंज को मानते ही नहीं थे, उनके नज़दीक एक मतलब एक झूठी या मतलब एक होक्स है, एक मतलब फजूल बात है, और वो ऐसे एग्रीमेंट से जो है उन्होंने अमेरिका को दूर ही रखा था। लेकिन उसके मुकाबले में Joe Biden ना सिर्फ इस चीज़ को एक्लेम करते हैं, एक्नॉलेज करते हैं, बल्कि उन्होंने अपने साथ इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट जो हैं उनको भी अपना शामिल किया। उन्होंने कहा जी बिल्कुल हम क्लाइमेट चेंज को लेके ज़रूर काम करेंगे, हाँ इसको लेके हम किसी एक्सट्रीम पे नहीं जाएंगे, लेकिन लेकिन इसको उन्होंने एक्नॉलेज किया और इस पर जो है वो मज़ीद काम करने का इरादा भी जो है वो रखते हैं। इसके अलावा जब जॉर्ज फ्लॉयड को लेके प्रोटेस्ट चल रही थी ये ब्लैक लाइव्स मैटर वाली, तो तब एक बहुत ही रेडिकल और बहुत ही एक्सट्रीम डिमांड आई थी कि डी फंड द पुलिस, यानी कि पुलिस को फंड्स ही ना दिए जाएं। तो इसको लेके भी इनका एक बड़ा रवैया था, एक इन्होंने बैलेंस्ड अप्रोच थी Joe Biden की, वो ये थी कि इन्होंने कहा था कि मैं इस नारे को तो सपोज मतलब नहीं सपोर्ट करता कि आप पुलिस को डी फंड कर दें, हाँ पुलिस में रिफॉर्म्स की ज़रूरत ज़रूर है, बिल्कुल कि पुलिस में इस्लाहात की जाएंगी, लेकिन अगर कोई ये कहे कि पुलिस को डिफंड कर दिया जाए तो ये एक बड़ी रेडिकल सी अप्रोच है जिसको वो एक्सेप्ट नहीं करते। सो ये जो battle for the soul of nation, यानी जो उनके नज़दीक trump ने जो नुकसान पहुंचाया उस नुकसान का ख़ात्मा, और फिर ये जो एक बैलेंस्ड अप्रोच थी मामलात को लेके, इसने एक बहुत ही अहम किरदार अदा किया है Joe Biden की जीत में। Well guys, that was all about today's video. Now it's your turn कि आपके ख्याल में वो कौन सी possible reasons हैं जिनकी वजह से Donald Trump को शिकस्त हुई और Joe Biden जो हैं वो फ़तेहयाब हुए। अपनी opinion नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। इसके साथ ही इजाज़त दीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अल्लाह हाफिज़।